ए के अरोड़ा Electronics Hindi में सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में आपको सोनी का 55 इंच का जो टीवी है, उसके अंदर 80 AJ 55X 80AJ model है, उसके अंदर जो है वो सब टाइटल्स का कंट्रोल कैसे करते हैं, सब टाइटल्स को हमने ऑफ करना है या ऑन करना है आपकी सुविधा के अनुसार। यदि सब टाइटल्स आपको नहीं चाहिए तो सब टाइटल्स को आप ऑफ कर सकते हैं, यदि आपको उसकी ज़रूरत है सब टाइटल्स चाहिए तो आप उसको ऑन कर सकते हैं। अभी आप डिस्प्ले पर देख रहे हैं कोई सब टाइटल्स नहीं आ रहे हैं, इसका मतलब सब टाइटल्स ऑफ पोजीशन में है। अब यदि मैं इसको ऑन पोजीशन में लेकर के आना चाहता हूँ तो रिमोट में देखिए आप, रिमोट के अंदर आपको जो सेंटर वाला जो ये, ये जो दिख रहा है आपको बटन, जिसके अंदर आपको क्लोजली दिखा देता हूँ मैं आपको, ये सेंटर वाला बटन, इसको आप गौर से देख लीजिए, ये सेंटर वाला बटन, इसको मैं प्रेस कर रहा हूँ। इसको प्रेस करते ही आपका ये ऑप्शन आ गया। इसमें आप ऑप्शन देखिए कि ये अभी ये नीचे वाले पे है, प्ले और पॉज वाले पे है, तो इसको मैं इसको ऊपर की तरफ मूव कर रहा हूँ। अभी एक्सरे वाले के ऊपर आ गया ये, आप देख रहे हैं। इसके बाद फिर ऊपर किया मैंने तो प्ले फॉर फ्रॉम बिगिनिंग वाला ऑप्शन आ रहा है आपका, उसके राइट साइड में इससे जाएं आप। अब ये सब टाइटल्स के ऊपर जो है येलो का येलो बॉक्स बन रहा है, यानी सब टाइटल्स को कंट्रोल कर सकते हैं अभी इस पोजीशन में। तो इसको कंट्रोल करने के लिए फिर सेंटर वाले से मैंने ओके किया। ओके करते ही आप, आप देख रहे हैं लिखा हुआ सब टाइटल्स ऑफ, तो सब टाइटल्स ऑफ पोजीशन में तो एक बार सेंटर वाले को फिर प्रेस करूंगा, जब ये कहाँ किस पोजीशन में है, ये हाईलाइटेड है यानी बॉक्स येलो बॉक्स में, इसको मैंने प्रेस किया, अब ये ऑन हो गया। अल्टरनेटली एक बार मैं इसको प्रेस करता हूँ सेंटर वाले बटन को रिमोट के अंदर, तो ऑन हो गया, अब टाइटल्स सब टाइटल्स ऑन है और ये ऑफ हो गया। और ये लैंग्वेज इसमें चूंकि एक ही लैंग्वेज इसलिए ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो लैंग्वेज एक ही लैंग्वेज के सबटाइटल्स इस मूवी के अंदर डाले गए हैं जो कि इंग्लिश में है। अभी ऑफ है तो ये ऑफ किया हुआ है तो आपके ऑफ हो जाएंगे, और यदि ऑन करना है, अभी ये जो ऑफ दिखा रहा है इसका मतलब आपका, इसको मैं अभी इसको ऑन कर देता हूं, ये आपके ऑफ है, सबटाइटल्स ऑफ है। अब मैं इसको दोबारा एक एग्जांपल लेके और बताऊंगा। अब आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं सबटाइटल्स नजर आ रहे हैं, तो सबटाइटल्स जब ऑन है तो आपके टीवी स्क्रीन के ऊपर सबटाइटल्स नजर आएंगे। अब मैं आपको सबटाइटल्स में फॉन्ट किस टाइप के नजर आएंगे, सबटाइटल्स का कलर क्या होगा, फॉन्ट का साइज क्या होगा, ये सब चीजें भी इसी के अंदर वो भी कंट्रोल हैं, चाहें तो आप वो भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो हम दोबारा से फिर इसको मैं रिमोट के थ्रू पहले इसको प्ले या पॉज मोड सेंटर वाले से प्रेस किया, अब इसके बाद में इसके ऊपर की साइड वाला, ठीक है ना, सेंटर वाले बटन से आप देखेंगे, सेंटर वाले बटन से ऊपर की साइड में मूव किया मैंने, ये आपका प्ले फ्रॉम बिगिनिंग पर है। अब मैं राइट राइट साइड वाले से मूव कर रहा हूँ इसको। अब सबटाइटल्स पे आ गया, सबटाइटल सेंटर वाले को प्रेस किया, ओके किया मैंने। अब साइड सबटाइटल्स ऑन है, तो ऑन के बाद में इसके बाद लैंग्वेज मैंने जैसे पहले बताया, लैंग्वेज चूँकि एक है, लैंग्वेज का ऑप्शन नहीं आ रहा है। अब सबटाइटल्स का साइज, अभी सबसे छोटा पहले वाला साइज को मैंने ओके किया तो ये आपको इस टाइप से नजर आएगा। ये क्या दिस इज एन एग्जाम्पल लिखा हुआ है, ऐसा सबटाइटल आपको नजर आएगा। अब मैं ऑप्शन सेकंड कर देता हूँ, ओके करता हूँ, तो ये कितने साइज का दिखेगा, थोड़ा इसको फिर नेक्स्ट पे ओके कर देता हूँ। सबटाइटल्स किस साइज में नजर आएँगे, ये सबटाइटल का साइज कंट्रोलिंग का है, ये और बड़ा हो गया, इसके बाद और बड़ा हो गया। तो ये साइज हैं सबटाइटल्स के। अब इसके अलावा सबटाइटल्स जो लिखने के, लेटर्स लिखने का तरीका है, वो स्टाइल भी हम चेंज कर सकते हैं। तो और राइट ले जाएं तो अब आपका ये स्टाइल, पहला स्टाइल, जो फर्स्ट जो बॉक्स है आपका, तो उसमें तो आपका आपने पहले वाला सबटाइटल साइज सेलेक्ट कर दिया। अब स्टाइल, पहला स्टाइल ये ओके किया, दूसरा स्टाइल हो गया लिखने का। अब येलो फॉन्ट में भी कर सकते हो इसको, ये तीसरा स्टाइल। तो तीन स्टाइल्स हैं इसके, और एक दो तीन चार और पांच, पांच टाइप, पांच साइज हैं। सबटाइटल किस साइज का हो और उसमें स्टाइल क्या हो और सबटाइटल्स को ऑन रखना है या ऑफ रखना, ये सारे कंट्रोल्स आप इस, इसके अंदर कर सकते हैं। ये सब आपने सेलेक्ट करने के बाद में अब आपको बैक ले जाइए और प्ले वाले मोड से चेक कर लीजिए। अभी ये प्ले में है, अब प्ले मोड में है, कुछ देर बाद में ये अपने आप ही हट जाएगा, ये हट गया। अब प्ले मोड में है, सबटाइटल्स ऑन है, तो आप थोड़ी देर में देखेंगे सबटाइटल्स इसमें बीच बीच में नजर आते रहेंगे। ये, ये देखिए आप, अब साइड सबटाइटल्स येलो कलर में आ रहे हैं। तो इस तरीके से ये मैंने आपको जो एग्जांपल दिखाया, ये प्राइम वीडियो ऐप के अंदर दिखाया। इसी टाइप से आपको नेटफ्लिक्स का भी दिखा दूंगा मैं आपको, इसी के अंदर एग्जाम्पल लूंगा। अब मैंने एग्जाम्पल लिया, ये नेटफ्लिक्स में मैंने एक मूवी सिलेक्ट कर रखी है, ये पहले से कुछ पार्ट चला हुआ है, रिज्यूम वाला ऑप्शन है। तो मैं इसके अंदर से क्या कर रहा हूँ, ये रिमोट के अंदर डाउन लेके आता हूँ इसको, इस वाले बटन से। ये अगर आप गौर से देखें तो इससे ये आ गया more like this audio and subtitles. जब ये ऑडियो एंड सबटाइटल्स के ऊपर बॉक्स नजर आना, इसको ऑडियो, ऑडियो एंड सबटाइटल्स आप सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट कब होगा ये, जब मैं उस सेंटर वाले बटन को प्रेस करके इसको ओके करूंगा। तो मैंने सिलेक्ट कर दिया, अभी दिखा रहा है सबसे ऊपर बॉक्स जो सिलेक्टेड है वो ऑफ पोजीशन में, सबटाइटल्स ऑफ है, अल्टरनेटली चेंज कर सकते हैं। मैंने दोबारा दबाया तो ये सबटाइटल्स को ऑफ है अभी।
और सबटाइटल्स ऑफ है। उसके बाद इंग्लिश लैंग्वेज, ऑडियो जो है हिंदी या हिंदी ओरिजिनल, हिंदी ओरिजिनल 5.1, ये सब चीज़ें आप इसमें कर सकते हैं। ये अब आपके स्क्रीन के ऊपर ये सबटाइटल्स के अंदर दो ऑप्शन दिए हैं, ऑफ और इंग्लिश। तो इसका तरीका अलग है यहाँ पर। तो ऑफ वाले पे अभी सिलेक्ट हुआ है, तो मैं इससे क्या करता हूँ, रिमोट के अंदर इससे इसको नीचे लेके आता हूँ। अब ये इंग्लिश पर आ गया। अब सेंटर वाला बटन अगर प्रेस करूंगा तो ये इंग्लिश सेलेक्ट हो जाएगा। अब सब टाइटल्स जो है वो इंग्लिश के अंदर आएंगे, क्योंकि इंग्लिश के आगे मैंने टिक कर दिया। इसी टाइप से ऑडियो कैसे आएगी, हिंदी ओरिजिनल में अभी सिलेक्ट है, हिंदी ओरिजिनल 5.1 है। मैं चाहूँ तो हिंदी ओरिजिनल इस पर सेलेक्ट कर सकता हूँ। तो ये सिलेक्ट हो गया। तो सबटाइटल्स जो है आपके ऑन है इंग्लिश में, इसको बैक किया तो आप देखेंगे रिज्यूम प्लेइंग करूंगा तो सबटाइटल्स आपको नजर आने लग जाएंगे। सेकंड ऑप्शन भी बताऊंगा, मेथड और सेकंड मेथड भी बताऊंगा मैं आपको। अभी सबटाइटल्स नजर आएंगे। ये अब इस एग्जांपल में देखिए, अब सबटाइटल्स नजर आ रहे हैं, ये हिंदी के अंदर सबटाइटल्स नजर आ रहे हैं। ये हमने सारा उसी ढंग से कंट्रोल किया है। इसके अलावा इसमें सेकंड ऑप्शन और है, आप इसको पॉज कीजिए, सेंटर वाले को प्रेस कीजिए, नीचे आ जाइए सिलेक्ट करने के लिए, ये नीचे लेके आऊँ मैं प्ले से नीचे ले, English original, English original with subtitles, इसको अगर सिलेक्ट कर लेंगे तो इंग्लिश ओरिजिनल विद सबटाइटल्स हो जाएगा, और अदर में करेंगे तो आपका सबटाइटल्स इंग्लिश और हिंदी में सेलेक्ट करूंगा तो हिंदी में हो जाएगा। ये देखो आपको हिंदी में सिलेक्ट हो चुका है। और audio English original, English original कर सकता हूँ, और इसके अलावा दोबारा फिर मैं करता हूँ इंग्लिश ओरिजिनल 5.1 कर सकता हूँ। तो सबटाइटल्स को ऑन करना, ऑफ करना, इसके अंदर नेटफ्लिक्स के अंदर ये मेथड, इसी टाइप से अलग अलग ज़्यादातर हम नेटफ्लिक्स और हॉट प्राइम टीवी यूज करते हैं, तो दोनों के अंदर मैंने सबटाइटल्स का कंट्रोलिंग किस टाइप से कर सकते हैं ये बताने का प्रयास किया। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो उसको लाइक और शेयर कीजिए। इस चैनल को पहली बार देखने वाले चैनल को सब्सक्राइब करिए। इस वीडियो के बारे में कमेंट करिए, फीडबैक जरूर लिखें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।